कहते हैं कि जब घर में खुश होती है माँ, बहू और बेटियाँ, तभी घर पर मिलती हैं सुकून की रोटियाँ। दोस्तों, हर किसी इंसान के जीवन में रोटी बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखती है, लेकिन शास्त्रों में ऐसे आटे की बनी रोटियों को खाने से मना किया जाता है। लेकिन क्यों, आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले कमेंट्स में ज़रूर लिखें जय मां अन्नपूर्णा। दोस्तों, रोटियों का संबंध सूर्य और मंगल ग्रह से माना गया है, क्योंकि रोटी व्यक्ति के शरीर को एनर्जी देती है। लेकिन जब ये आटा फ्रिज में रखने के बाद इस्तेमाल किया जाता है तो ये बासी हो जाता है और बासी आटे का संबंध राहु से माना जाता है। राहु मानसिक स्थिति को प्रभावित करता है। ऐसे में बासी आटे से बनी रोटियां घर के सदस्यों को नुकसान पहुंचा सकती हैं और इसके साथ ही घर में लोगों के बीच आपसी झगड़े, वाद विवाद बढ़ सकते हैं। इसीलिए अगर इन ग्रह क्लेश से बचना चाहते हैं तो हमेशा ताज़े आटे की ही रोटी बनाकर घर के सदस्य को खिलाएं।